नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत अतीक अहमद और अशरफ की मौत को लेकर। जी हां, बीते रात जिस तरीके से पुलिस की मौजूदगी में अतीक अहमद और अशरफ को मौत के घाट उतार दिया गया, दनादन गोलियां चली हैं जिसमें दोनों जमीन पर ढेर हो गए। ये पूरा मुद्दा जो उठ रहा है इस पर राजनीतिक बवाल तो हो रहा है, लेकिन बसपा सुप्रीमो मायावती का एक बड़ा बयान। इस वक्त की बड़ी खबर अपने दर्शकों को बताएं, अतीक अहमद और अशरफ की मौत के बाद भड़की बसपा सुप्रीमो मायावती का बयान सामने आया। मायावती ने एक और जहां इस पूरी घटना को फेक एनकाउंटर और कहीं ना कहीं इस पूरी घटना को योगी सरकार की एक लापरवाही बताई है, तो वहीं दूसरी तरफ ये देखा जा रहा है कि पुलिस की मौजूदगी में कैसे अतीक और अशरफ को मारा गया। प्रदेश में जिस तरीके के हालात हैं उस पर मायावती का कहना है कि सरकार कानून व्यवस्था से नहीं बल्कि बंदूक और गोलियों से चल रही है। यही बात असदुद्दीन ओवैसी ने कही है। देखिए, मायावती का कहना है कि लॉ एंड ऑर्डर उत्तर प्रदेश में पूरी तरीके से खराब हो गया है और पुलिस की मौजूदगी में अगर इस तरीके से अपराधी बेखौफ होकर गोलियां चला देते हैं और ताबड़तोड़ गोलियां चलती है तो पुलिस का यहां पर जवाब देना बनता भी है कि पुलिस के जवानों के बीच में अपराधियों को किस तरीके से मार दिया जा रहा है। हालांकि जिस तरीके से कहा जा रहा है कि प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को अब इस पूरे मुद्दे पर सफाई तो देनी पड़ेगी, लेकिन जिस तरीके से विपक्षी पार्टियां इस पूरे मुद्दे को कोर्ट में उठाने की बात भी कर रही, तो क्या कोर्ट से भी प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को झटका लग सकता है? लेकिन कहीं ना कहीं बसपा सुप्रीमो मायावती का यह कहना है कि इस पूरे मामले की निष्पक्ष जांच होनी चाहिए और जो तीन अपराधी पकड़े गए हैं, जिन जिन तीनों अपराधियों का बड़ा कनेक्शन पहले भी माना जा रहा है और साफ तौर पर देखा जा रहा है कि जो अपराधी हैं वो कुख्यात गैंगस्टर हैं, शूटर हैं और उन्होंने जिस तरीके से गोलियां चलाई हैं उससे पता चलता है कि इससे पहले भी उन्होंने कई गोलियां चलाई हैं, यानी कि वो ट्रेनर है। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि क्या मौजूदा समय के अंदर जो तीनों अपराधी पकड़े गए हैं उनसे पूछताछ होगी तो ये पता चल पाएगा कि आखिरकार किसके कहने पर उन्होंने ये काम किया। हालांकि सरकार जो है इस वक्त मुस्तैद है और लगातार उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर को बरकरार रखने की बात कर रही कह रही है, लेकिन विपक्ष इस पूरे मुद्दे पर जिस तरीके से एक साथ आ गया, क्या योगी सरकार की मुश्किलें बढ़ती नजर आएंगी? आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।